नमस्कार, आज हम कक्षा बारहवीं का अध्याय सात समाकलन आरंभ करेंगे। समाकलन फलनों के आलेख से घिरे क्षेत्र को परिभाषित एवं इन क्षेत्र का क्षेत्रफल परिकलन करने की समस्याओं से प्रेरित है। हमारे पास यदि f डैश का अस्तित्व है तो स्वाभाविक प्रश्न उठता है कि क्या हम फलन f को ज्ञात कर सकते हैं? उन सभी फलनों जिनसे एक फलन जो कि अवकलज प्राप्त हो रहा है, उन्हें प्रति अवकलज यानी पूर्वक कहते हैं। वह सूत्र जिनसे यह सभी प्रति अवकलज प्राप्त होते हैं, वह अनिश्चित समाकलन कहलाते हैं और इनका प्रक्रम समाकलन करना कहलाता है। इस अध्याय में हम दोनों रूप अनिश्चित एवं निश्चित समाकलन पढ़ेंगे। तो आज हम इस सत्र में समाकलन को अवकलन के व्युत्क्रम प्रक्रम के रूप में देखेंगे। निरीक्षण विधि का उपयोग करते हुए फलनों का प्रति अवकलज ज्ञात करना देखेंगे। अनिश्चित समाकलन का ज्यामिति निरूपण, अनिश्चित समाकलनों के कुछ गुणधर्म, अवकल एवं समाकलन की तुलना और अंत में प्रतिस्थापना से समाकलन करना देखेंगे। तो आइए शुरू करें। सबसे पहले समाकलन को अवकलन के व्युत्क्रम प्रक्रम के रूप में, जिसे हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं, integration as the inverse process of differentiation. आपके सामने क्या देख सकते हैं? कुछ फलन के अवकलज। आप जानते हैं sin x का अवकलज cos x होता है और x का वर्ग बटे में दो का अवकलज x। तो यानी क्या कह सकते हैं? बिल्कुल सही, cos x का sin x क्या है? अवकलज है, अथवा इसे मैं क्या कह सकती हूँ? Cos x का प्रति अवकलज sin x है। ठीक, इसी प्रकार x का समाकलन यानी प्रति अवकलज x वर्ग बटे में दो है। ठीक, गौर करेंगे, यदि मैं sin x जमा c, ये c क्या है? कोई भी वास्तविक संख्या, ये क्या है? अचर फलन, और हम जानते हैं अचर फलन का अवकलज शून्य होता है। तो आप गौर करेंगे cos x का प्रति अवकलज क्या हो जाएगा? sin x प्लस में c, और ऐसे ही आपको इस वाले फलन में भी प्राप्त होगा। तो आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? देखेंगे जो उपयुक्त फलनों के जो अवकलज हैं वे समान हैं।
साइन एक्स का अवकलज कॉस एक्स और साइन एक्स प्लस सी यानी कोई भी मैं वास्तविक संख्या कर दूं तो उसका भी अवकलज हमें कॉस एक्स मिल रहा है। ठीक, इससे हम क्या कह सकते हैं? उपयुक्त फलनों के प्रति अवकलज अद्वितीय नहीं है, यानी एक नहीं मिल रहा। आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं सी का मान भरती जाएंगे विभिन्न विभिन्न मान के लिए हमें विभिन्न प्रति अवकलज मिलते रहेंगे, जो कि हमारा अगला बिंदु दर्शा रहा है। अपरिमित प्रति अवकलज हैं जिन्हें हम वास्तविक संख्याओं के समुच्चय के स्वेच्छ अचर सी को कोई भी मान प्रदान करके प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, यानी जो सी है हमारा क्या है, वह एक प्राचल है। ठीक, आइए अब आगे देखें। तो यानी एक फलन कैपिटल एफ ऐसा है कि d by d x f x is equal to small f x, जहां सारे x हमारे इस अंतराल में से आ रहे हैं आई। ये आई क्या है? वास्तविक संख्याओं का अंतराल है। ठीक, यानी क्या दर्शा रहा है कि ये जो हमारा स्मॉल एफ एक्स है वह क्या है, इस कैपिटल एफ एक्स का अवकलज, जिसे हम क्या कह सकते हैं, ये कैपिटल एफ एक्स हमारा प्रति अवकलज है इस स्मॉल एफ एक्स का। ठीक, तो प्रत्येक स्वेच्छ अचर सी के लिए भी हमें क्या प्राप्त हो रहा है, d by d x capital F x plus में सी बराबर में स्मॉल एफ एक्स, जहां एक्स हमारा अंतराल आई में से आ रहा है। तो इस प्रकार हमें क्या मिल रहा है, एफ एक्स प्लस में सी, ये सारे फलन ये क्या दर्शा रही हैं, प्रति अवकलज किसके, स्मॉल एफ के, प्रति अवकलज के परिवार को दर्शा रही हैं। देख सकते हैं प्रति अवकलज के परिवार को व्यक्त कर रही हैं, जहां ये सी क्या है, कोई भी वास्तविक संख्या। ठीक, आइए अब इस टिप्पणी पे गौर करें। समान अवकलज वाले फलनों में एक अचर का अंतर होता है और इसका संकेतन यानी हम नोटेशन कैसे दिखाते हैं, दिया हुआ है कि dy बटे में dx बराबर में fx है, तो यानी हमें क्या ज्ञात करना है, ये y क्या हुआ, y हमारा प्रति अवकलज हुआ fx का, तो हम इसे किस प्रकार दिखाएंगे, यानी इसका प्रतीक क्या होगा, y बराबर में समाकलन, ये देखेंगे ये हमारा प्रतीक है समाकलन का, तो fx का समाकलन किया, इस प्रकार हम इसे लिखते हैं। ठीक, आइए अब आगे देखें। यहाँ पे आपके पास कुछ प्रतीक, पद और वाक्यांश है और उनका मतलब भी है। इस तालिका में आप सबसे पहले देखेंगे ये हमारा संकेतन सबसे पहले मैंने आपको बताया था, इसका मतलब क्या है। यहाँ पे हमारा फलन f है, तो फलन का x के सापेक्ष में समाकलन, यानी हम इस फलन को x के समा जो सापेक्ष है समाकलन कर रहे हैं। ठीक, अब यहाँ देखेंगे ये समाकलन में fx यानी ये फलन क्या दर्शा रहा है जिसका हम समाकलन निकाल रहे हैं, तो उसे हम समाकल्य कहते हैं। ठीक, अब देखेंगे ये x स्वाभाविक है, ये क्या कहलाएगा? समाकलन का चर। समाकलन करना, जिसका हम समाकलन निकालना चाहते हैं, तो समाकलन ज्ञात करना। F का समाकलन वह क्या है? F का समाकलन यानी किसका हमने समाकलन करना है, तो क्या ज्ञात करना है हमें? प्रति अवकलज ज्ञात करना है। तो एक फलन कैपिटल F जिसके लिए f डैश x किसके बराबर हो? F x के। ठीक, अगला बिंदु देखेंगे, समाकलन संक्रिया यानी समाकलन ज्ञात करने का प्रक्रम, प्रक्रम यानी प्रोसेस। ठीक, समाकलन का अचर देखी है हमने, अचर यानी c, कोई भी वास्तविक संख्या जिसे अचर फलन कहते हैं, जो हमने c देखा था परिवार में, यानी हमारा जो वो क्या कहलाता है? समाकलन का अचर। ठीक, आइए अब आगे देखें। अब हम देखेंगे कुछ प्रश्न। इस प्रश्न में हमें बोला गया है निरीक्षण विधि का उपयोग करते हुए निम्नलिखित जो फलनों का प्रति अवकलज ज्ञात करें। तो सबसे पहला आप फलन देखेंगे cos 2x। ठीक, अब इस 2x फलन को हमें क्या सोचना है? हम ऐसे फलन को खोजना है, वह चाहते हैं जिसका अवकलज क्या हो? Cos 2x। बिल्कुल, यदि हमारे पास ये fx है तो हमें ऐसा क्या ढूंढना है? फलन ढूंढना है जिसका अवकलज क्या हो? Fx हो। यही कह रहे चाह रहे हैं हम। ठीक, तो गौर करेंगे, अब यदि हम sin 2x का अवकलज ज्ञात करें तो हमें क्या मिल रहा है? दो cos 2x। ठीक, अब देखेंगे ये तो हमें नहीं मिला, अगर हम इसे एक बटे दो से क्या कर दें, गुणा कर दें, तो क्या मिल रहा है? Cos 2x बराबर में एक बटे दो d by d x sine two x, जो कि बराबर है d by D x एक बटे दो साइन दो एक्स। ठीक, तो यानी आपको मिल गया, क्या मिल गया? प्रति अवकलज किसका? Cos 2x का। तो cos 2x का प्रति अवकलज एक बटे दो साइन टू एक्स है। ठीक, इसी प्रकार आइए दूसरा प्रश्न को देखें, बी पार्ट, यानी एक बटे एक्स का हमें क्या ज्ञात करना है? प्रति अवकलज, जहां हमारा x क्या है? शून्येतर है, यानी शून्य संख्या नहीं ले रहा। अब हम जानते हैं यदि हम log x का अवकलज ज्ञात करें तो वह क्या होता है? एक बटे x, जहां हमारा x क्या हो? शून्य से बड़ा हो। इसी प्रकार यदि हमारा x शून्य से छोटा होता है तो log माइनस एक्स का भी हमारा जो अवकलज होता है वह क्या मिल जाता है? एक बटे माइनस एक्स, और गुणा में माइनस एक। तो आप गौर करेंगे कि d बाई डी एक्स अगर लॉग का निरपेक्ष मान निकालें यानी निरपेक्ष x देखें तो उसका अवकलज कितना आ रहा है? एक बटे x, जहाँ x हमारा शून्येतर है। तो हमें अवकलज किसका प्राप्त हुआ? लॉग मॉड x। तो हमें एक बटे x का प्रति अवकलज ज्ञात हो गया। देख सकते हैं एक बटे x का समाकलन यानी इसका प्रति अवकलज कितना है? लॉग मॉड x। ध्यान रखेंगे ये लॉग मॉड x हमारा क्या है? प्रति अवकलज के परिवार का एक वक्र दर्शा रहा है। ठीक, आइए अब आगे देखते हैं कुछ प्रमाणिक सूत्र जिन्हें हम सीधा इस्तेमाल करेंगे। आपने कई क्या करे हैं, फलनों के अवकलज देखे हैं, जैसे कि x की घात n जमा एक बटे में n जमा एक, इसका अवकलज x की घात n, x का अवकलज एक, sin x का अवकलज cos x minus cos x का अवकलज sin x। इसी प्रकार आप क्या निकाल सकते हैं, ये सारे x की घात n, एक, cos x, sin x, क्या पता है आपको इनके प्रति अवकलज, यानी अगर हम इनका समाकलन करें तो, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। X की घात n का समाकलन करने पर हमें क्या मिलेगा, x की घात n प्लस एक बटे में n प्लस एक जमा में c। ठीक, एक का समाकलन यानी उसका प्रति अवकलज क्या मिलेगा, x जमा में c, cos x का प्रति अवकलज sin x जमा में c, sin x का प्रति अवकलज माइनस cos x जमा में c। और इसी प्रकार आपको पूरी सूची आपके सामने है, जैसे कि आप इस दूसरी सूची में भी देख सकते हैं। गौर करेंगे इस वाले सूत्र में हम जानते हैं माइनस कॉट प्रतिलोम x, यदि अगर हम इसका अवकलज ज्ञात करते हैं तो हमें क्या मिलता है, एक बटे में एक जमा x का वर्ग। तो यानी एक बटे एक जमे x के वर्ग का प्रति अवकलज, या फिर जब हम इसे समाकलन निकालें इसका तो हमें क्या मिलेगा, माइनस कॉट प्रतिलोम x जमा में c। ठीक, आइए अब आगे देखते हैं। ध्यान देंगे, प्रयोग में हम प्राय उस अंतराल का जिक्र नहीं कर रहे, अभी तक हमने किसी भी अंतराल का जिक्र नहीं किया जिसमें विभिन्न फलन परिभाषित हैं। तथापि किसी भी विशिष्ट प्रश्न के संदर्भ में जब भी हम किसी विशिष्ट प्रश्न को लेंगे उसके अंदर इस अंतराल का जिक्र करना अनिवार्य है या फिर करना चाहिए। ठीक, आइए अब आगे देखें, क्या देखेंगे, अनिश्चित समाकलन का ज्यामितीय निरूपण। ठीक, हमारे पास एक फलन लिया है हमने एफ एक्स बराबर में टू एक्स, तो यानी इसका समाकलन यानी इसका प्रति अवकलज ज्ञात करें तो वह क्या होगा, x का वर्ग जमा में c। और गौर करेंगे y बराबर x का वर्ग जमा में c, ये समाकलनों के एक परिवार को निरूपित कर रहा है, देखा था हमने। और ये क्या दर्शा रहा है, प्रत्येक समाकलन एक परवलय को निरूपित करता है जिसका अक्ष y अक्ष के अनुदिश है। ये परवलय हमारे दर्शा रहे हैं। कैसे दर्शा रहे हैं? जैसे जैसे हम c का मान डालेंगे वैसे वैसे हमें एक अलग परवलय मिलेगा। इस प्रकार c के प्रत्येक धनात्मक मान के लिए परिवार के प्रत्येक परवलय का शीर्ष y अक्ष के धनात्मक दिशा में होगा। क्या दर्शा रहा है? हम जान रहे हैं y बराबर x वर्ग जमा में c क्या दर्शा रहा है, परवलयों का परिवार। जैसे कि यदि हम c को शून्य रखें तो हमें मिलेगा y बराबर में x का वर्ग, c को एक रखने पे y बराबर x वर्ग जमा एक मिलेगा, दो रखने पर y बराबर x वर्ग जमा में दो मिलेगा। तो यानी जब हम c का मान धनात्मक रखते हैं तो हमारा जो परवलय है उसका शीर्ष y अक्ष के धनात्मक दिशा की ओर में मिलता है। तो स्वाभाविक है यदि हम c का मान क्या रखें, ऋणात्मक रखें, तो उसके लिए प्रत्येक परवलय का शीर्ष y अक्ष के ऋणात्मक दिशा में मिलेगा, यानी नीचे की ओर मिलेगा। देख सकते हैं ये वाला जो हमारा परवलय है वह क्या दर्शा रहा है, y बराबर में x वर्ग माइनस एक, यानी यहाँ c का मान क्या रखा हमने, माइनस एक। ठीक, अब गौर करेंगे किस पे, इस वाली रेखा पे, वे क्या दर्शा रही है, x बराबर में एक। ये सारे परवलयों को बिंदुओं पे प्रतिच्छेद कर रही है, P तीन, P दो, P एक, P शून्य, P ऋण माइनस एक, P ऋण दो, P ऋण तीन, इन सभी पे हमारी प्रतिच्छेद कर रही है। और गौर करेंगे इन सभी बिंदुओं पर परवलयों पे जो स्पर्श रेखा है वह कैसी आ रही है, समांतर आ रही है। तो इसी से हम क्या निकाल सकते हैं, आइए ज्यामिति निरूपण। निम्नलिखित कथन, यानी हम क्या लिख सकते हैं, अगर देखें तो y को x स्क्वायर जमा में c, यानी ये क्या दर्शा रहा है, हमारे परवलयों का परिवार। तो निरूपण क्या दर्शा रहा है, अगर हम fx का समाकलन करते हैं तो हमें जो परिवार मिलता है, यानी fx प्लस में c बराबर में y, वक्रों के परिवार को निरूपित करता है। C के विभिन्न मानों के संगत हमें इस परिवार के विभिन्न सदस्य प्राप्त होते हैं और इन सदस्यों में हम किसी एक सदस्य को स्वयं के समांतर स्थानांतरित करके प्राप्त कर सकते हैं। कैसे? देख सकते हैं ये क्या है। अगर हमारा एक परवलय है तो दूसरा परवलय उसके समांतर है। ठीक, यही इसका किसका अनिश्चित समाकलन का ज्यामिति निरूपण है। ठीक, आइए अब आगे देखें। अब हम देखेंगे अनिश्चित समाकलनों के कुछ गुणधर्म। निम्नलिखित परिणामों के संदर्भ में अवकलन एवं समाकलन के प्रक्रम एक दूसरे के व्युत्क्रम हैं, जो कि हमने देखा है। देख सकते हैं, यदि हम fx का समाकलन करें और उसके बाद उसका अवकलज प्राप्त करें तो हमें क्या मिलेगा? हमें फलन fx ही प्राप्त होगा। और यदि हम फलन का अवकलज उसका समाकलन करें तो हमें क्या प्राप्त होगा? Fx जमा में c, जहां c हमारा एक स्वेच्छ चर है। ठीक, अब दूसरे बिंदु पे ध्यान देंगे। ऐसे दो अनिश्चित समाकलन जिनके अवकलज समान है, वक्रों के एक ही परिवार को प्रेरित करते हैं और इसे हम इस प्रकार समतुल्य कहते हैं, यानी वह इस प्रकार समतुल्य हैं। दो परिवार देख सकते हैं, समाकलन fx जमा में k, k हमारा क्या है? कोई भी वास्तविक संख्या। ऐसे ही gx का समाकलन जमा में c, जहां c भी हमारा एक वास्तविक संख्या है। इसकी समतुल्यता को प्रथानुसार हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं, यानी fx का समाकलन बराबर में gx का समाकलन। ठीक, ध्यान देंगे इसके अंदर हमने जो प्राचल है उसको नहीं लिखा। अब तीसरे बिंदु पर ध्यान देंगे। यदि हम fx जमा gx का समाकलन कर रहे हैं, यानी दो फलनों के योग का समाकलन किसके बराबर होगा? यदि हम fx का समाकलन निकालें, फिर gx का समाकलन निकालें और फिर इन दोनों को क्या करें, जोड़ दें, यानी इनका योग निकालें। ठीक, इसके बराबर होगा। अब आखिरी बिंदु हमारे को क्या दर्शा रहा है? यदि हम fx यानी किसी फलन के साथ एक अदिश यानी कोई भी अचर गुणा कर दें और उसका समाकलन निकालें तो वह किसके बराबर होगा? यदि हम फलन का पहले समाकलन निकालें और उसके बाद उस, उस अदिश यानी उस अचर को गुणा कर दें।
ठीक, इन दोनों तीसरे और चौथे जो हमारे गुणधर्म हैं, इससे हम क्या कर सकते हैं? व्यापकीकरण भी कर सकते हैं। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, हमारे पास कुछ निश्चित फलन है f1, f2, f3, fn तक, और हमारे पास कुछ संख्याएं हैं k1, k2, k3, kn तक। ठीक, तो हम क्या देख सकते हैं, यदि हम k1 fx1 जमा k2 fx2 जमा कहाँ तक कर रहे हैं kn fn x, इन सब का योग करके समाकलन करें तो वह इसके बराबर होगा किसके, k1 fx1 का समाकलन किया जमा k2 गुणा में fx2 का समाकलन जमा, ऐसे करते रहेंगे क्योंकि हमारे पास क्या है, निश्चित फलन है, ठीक, परिमित है, तो क्या हो गया, जमा xn समाकलन गुणा करना है किसका, fn का। ठीक, आइए अब इस पे कुछ प्रश्न ले लें इसको बेहतर समझने के लिए। तो आइए प्रश्न लेते हैं। हमें निम्नलिखित समाकलनों को ज्ञात करना है। ये हमारा पहला प्रश्न। देख सकते हैं इस समाकल्य को हम सरल रूप में लिख सकते हैं। वे कैसे, x का वर्ग माइनस में एक, और जो हमारा गुणधर्म तीन है वह क्या बता रहा है, हम इसे पृथक करके लिख सकते हैं, यानी x का वर्ग का समाकलन माइनस में एक का समाकलन। हम जानते हैं कि x की घात n, इसका अगर हम समाकलन करें तो हमें क्या मिलेगा, x की घात n प्लस वन बटे में n प्लस वन जमा में c। यानी इसकी सहायता से हम x का वर्ग का समाकलन ज्ञात कर सकते हैं। वह क्या मिला, x की घात तीन बटे में तीन जमा में c1। अब एक का समाकलन हम जानते हैं वह x होता है, तो हमें क्या मिला, माइनस एक्स माइनस में c2। यानी इसको सरल करने पे हमें क्या मिलेगा, x की घात तीन बटे में तीन माइनस में x जमा में c। ये c हमारा क्या है, हमने एक चर ले लिया है, वह c1 माइनस में c2 दर्शा रहा है। ठीक, अब आते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। इसके अंदर भी हम क्या कर सकते हैं, गुणधर्म तीन का प्रयोग, यानी वह क्या दर्शा रहा है, x की घात दो बटे तीन, इसका समाकलन जमा में एक का समाकलन। फिर से हम इस वाले सूत्र का प्रयोग करेंगे, वह क्या मिला, x दो बटे तीन जमा में एक बटे में दो बटे तीन जमा में एक जमा क्या मिला, x जमा में c। ठीक, सरल करने पर आप पाएंगे ये मिला x पाँच बटे तीन, और यहाँ क्या मिला आपको? ये मिला आपको पाँच बटे में तीन जमा में x जमा में c। और सरल करने पर आप पाएंगे आपको मिला x की घात पाँच बटे में तीन, यहाँ हमने गुणा किया तीन बटे में पाँच जमा में x जमा में c। ठीक, तो ये हमारा इस समकल्य का समाकलन मिल गया। ठीक, अब आगे देखते हैं कुछ और प्रश्न। इस प्रश्न में देखेंगे हमारे पास समाकल्य क्या दिया हुआ है, वर्गमूल x माइनस में एक बटे में वर्गमूल x उसका पूर्ण का वर्ग। गौर करेंगे अगर यहाँ हम अपनी सर्वसमिका लगा सकते हैं, कौन सी, a माइनस बी का पूर्ण का वर्ग, वह किसके बराबर होती है, a का वर्ग जमा में b का वर्ग माइनस में दो ए बी। ठीक, अब इसको सरसमिका लगाने पर हमें क्या प्राप्त होगा, यानी सरल रूप में हमारा जो समाकल्य है वह क्या बन जाएगा, x जमा एक बटे x माइनस में दो। ठीक, फिर से हमारा गुणधर्म तीन लगाने पर यह मिला x का समाकल, फिर एक बटे x का समाकलन माइनस दो का समाकलन। और समाकलन ज्ञात करने पर x का मिला x का वर्ग बटे में दो जमा, हमने देखा था एक बटे x का क्या होता है प्रति अवकलज, log mod x, यानी ये क्या आ गया log और x का निरपेक्ष मान माइनस टू एक्स जमा में c। ठीक, इस प्रकार आपने प्राप्त किया। आइए अब दूसरा प्रश्न देखें जो कि आपके सामने है। बहुत ही सरल प्रश्न है। सीकेंट फलन, अगर हम सीकेंट को क्या कर दें, गुणा कर दें, ठीक, तो क्या मिला हमें सीकेंट स्क्वायर एक्स जमा में सीकेंट एक्स और टेन एक्स, यही मिला। हम जानते हैं, क्या जानते हैं, जो टेन एक्स का अवकलज होता है वह क्या हुआ, सीकेंट स्क्वायर एक्स, यानी सीकेंट स्क्वायर एक्स का प्रति अवकलज क्या हुआ, टेन एक्स। तो वही हम यहाँ लिख सकते हैं, सीकेंट स्क्वायर एक्स का हमें समाकलन ज्ञात करना है और साथ ही सीकेंट एक्स टेन एक्स का समाकलन ज्ञात करना है। अभी बताया सीकेंट स्क्वायर एक्स का प्रति अवकलज टेन एक्स, ऐसे ही सीकेंट एक्स टेन एक्स का प्रति अवकलज सीकेंट एक्स और उसके साथ में हमारा समाकलन का अचर। ठीक, कुछ और प्रश्न ले लेते हैं, आइए देखें।
अब इसके अंदर देखेंगे हमारे पास क्या दिया हुआ है, ये समाकल्य है, इसके अंदर सरल बना लेते हैं। हमने क्या किया, दो बटे कॉस स्क्वायर एक्स माइनस में तीन साइन एक्स बटे में cos square x d x, इस प्रकार हम इसे लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं एक बटे कॉस एक्स कितना, सीकेंट एक्स, तो यानी एक बटे कॉस स्क्वायर एक्स कितना हुआ, सीकेंट स्क्वायर एक्स। तो यानी और सरल करने पर हमें मिला दो secant square x d x. पृथक भी हमने साथ ही साथ कर दिया, तीन साइन एक्स, एक कॉस हमने इस साइन के साथ ले लिया ताकि हमारा टेन फलन बन सके, टेन एक्स बन जाएगा, और ये हमने कॉस एक्स ले लिया। तो आप देख ही सकते हैं हमारा क्या बन रहा है, टेन एक्स सीकेंट एक्स। और अब हम जानते हैं टेन एक्स सीकेंट एक्स का समाकलन यानी इसका प्रति अवकलज कितना होता है, सीकेंट एक्स। तो ये कितना आया, दो टेन एक्स माइनस में तीन सीकेंट एक्स जमा में सी। ठीक, अब अगला प्रश्न, और ये प्रश्न मैं आपको गृह कार्य यानी आपके स्वयं आपको करना है, आपके ऊपर छोड़ रही हूँ। आइए अब आगे देखें, और अब हम देखेंगे प्रतिस्थापन से समाकलन। गौर करेंगे इस प्रश्न पे, x के सापेक्ष दो एक्स साइन कोष्टक में x का वर्ग जमा एक, इसका हमें समाकलन याद करना है। इसे हम निरीक्षण रूप से एवं प्रमाणिक जो हमारे पास समाकलन है उसमें की सहायता से नहीं कर सकते, यानी हमें कुछ और देखना होगा या फिर हमें उसके अंदर परिवर्तित करना होगा। तो हम किसकी सहायता से करेंगे, प्रतिस्थापन की सहायता से हम इसका समाकलन ज्ञात करेंगे। तो आइए सबसे पहले इसकी प्रक्रिया देखें। प्रक्रिया में इस पहले बिंदु पे गौर करेंगे, स्वतंत्र चर x को t में परिवर्तन करने के लिए x बराबर gt यानी g फलन जो कि t चर में है प्रतिस्थापित करते हुए दिए गए समाला जो हमारा समाकलन है इसको अन्य रूप में परिवर्तन किया जा सकता है। ये हमारा क्या दिया हुआ है, i बराबर fx का समाकलन, यहाँ हमने x किसके बराबर रखा, gt। दोनों पक्षों का t के सापेक्ष अवकलन करने पर dx बटे में dt बराबर में g डैश t मिला। यहाँ से हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, dx बराबर में g डैश t dt। यानी जो हमारा i है यानी जो समाकलन है f का x के सापेक्ष में, वे कैसे परिवर्तित हो गया, किसके सापेक्ष में अब हमें करना है, t के, क्योंकि t चर में हो गया। यानी अब ये क्या आया, f, यहाँ हमने x का मान प्रतिस्थापित कर दिया जी टी और dx का मान प्रतिस्थापित कर दिया, वह क्या है? G dash t d t ठीक, इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। इस आखिरी बिंदु पर देखेंगे, ये हमें क्या बता रहा है? प्रतिस्थापन से समाकलन के लिए यह चर परिवर्तन करने का सूत्र हमारे पास जो उपलब्ध है वह एक महत्वपूर्ण साधन है। कैसे महत्वपूर्ण है हम देखेंगे कि कैसे हमारा जो प्रश्न है वह सरल हो जाता है। अब देखेंगे, गौर करेंगे इस फलन के अंदर यदि हम x का वर्ग जमा एक को t मान लें और दोनों पक्षों का अगर हम अवकलन करने पर अवकलज ज्ञात करें तो क्या मिलेगा? दो एक्स डी एक्स बराबर में डी टी। तो देखेंगे कि कैसे हमारा ये जो फलन है वह कैसे परिवर्तित हुआ, किस चर में? टी चर में। तो अब देखेंगे ये क्या आया, टू एक्स साइन एक्स वर्ग जमा में एक्स, ये किसके बराबर आया? साइन टी। एक्स स्क्वायर यानी एक्स का वर्ग जमा एक, ये बना टी, और टू एक्स डी एक्स ये किसके बराबर है? डी टी। ठीक, यानी ये पूरा का पूरा हमारा जो समाकलन है वह किसके बराबर हो गया? साइन टी का समाकलन। और हम जानते हैं साइन टी का समाकलन माइनस कॉस टी हो गया, तो माइनस कॉस टी जमा में सी। अब टी का मान वापस प्रतिस्थापित करने पर हमें क्या मिल जाएगा? जो हमारा इस फलन का समाकलन। ठीक, वे क्या मिला? माइनस कॉस कोष्टक में x का वर्ग जमा में एक जमा में सी। ठीक, आइए कुछ और प्रश्न लें, देखेंगे इस अगले प्रश्न में। अब इसके अंदर हमें क्या दिया हुआ है? हमारा परिमेय फलन है जिसमें हमारा अंश क्या है? ई दो एक्स घटा में ई माइनस दो एक्स, और हर क्या दिया हुआ है? ई की घात दो एक्स जमा में ई की घात माइनस दो एक्स। ठीक, यदि हम इस हर को पूरे को टी मान लें तो ये क्या मिला? माइनस दो एक्स बराबर में टी। अब दोनों का क्या करें, दोनों पक्षों का अवकलन करने पर हमें क्या मिलेगा? ई की घात टू एक्स जमा में माइनस दो ई की पावर माइनस टू एक्स। गौर करेंगे इसका अवकलज के साथ में यहाँ टू भी आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ क्या है? दो एक्स, तो इसका अवकलज कितना हुआ? ई की घात दो एक्स का ई की घात दो एक्स गुणा में दो, ठीक, डी एक्स बराबर में डी टी। अब दो हम उभयनिष्ठ ले सकते हैं, तो यानी क्या मिला? ई की घात दो एक्स माइनस ई की घात माइनस दो एक्स dx बराबर में एक बटे दो dt। गौर करेंगे ये हमारा क्या दर्शा रहा है, अंश, यानी प्रतिस्थापित ना कर देते हैं। प्रतिस्थापित करने पर मान हमें क्या मिला, एक बटे टी डी एक्स और ये हमारा अंश किसके बराबर, एक बटे दो डी टी, यानी एक बटे दो डी टी। ये कर सकते हैं। अब इसका हमें सरल है, समाकलन आता है, वह किसके बराबर हुआ, एक बटे दो लॉग किसका, निरपेक्ष मान t जमा में c। अब हल निकालना है, यानी t का मान वापस डाल देते हैं। T किसके बराबर, ए की घात दो एक्स जमा e की घात माइनस दो एक्स, तो वापस डालने पर हमें ये कितना मिला, एक बटे दो लॉग e की घात दो एक्स माइनस ई की घात माइनस दो एक्स जमा में c। ठीक, ये हमारा हल है। आइए अब दूसरा प्रश्न भी देखें। अब इस प्रश्न में हम सोचेंगे कि हम क्या माने, यानी किसको हम t माने। पर गौर करेंगे हमारा अभी क्या है, ये जो समाकल्य है सरल रूप में नहीं है, तो हम इसको परिवर्तित कर देते हैं। अगर हम इसको अंश को और हर को किससे, cos x से गुणा कर दें तो क्या मिलेगा, यानी cos x से इस पूरे समाकल्य को गुणा और भाग कर दें तो ये मिला tan x का वर्गमूल बटे में sin x cos x गुणा में cos x बटे में cos x, ये कर सकते हैं। ठीक, अब ये cos x इसके साथ लें तो हमारा क्या बना, एक बटे cos स्क्वायर x। अब ये क्या है, tan x का वर्गमूल, और इस sin x का cos x से लें तो हमारा हर में क्या मिल जाएगा, tan x फलन। ठीक, यानी गौर करेंगे cos स्क्वायर x है तो हम इसे अंश में ले जाएं तो secant स्क्वायर x हो जाएगा और ये आया tan x का वर्गमूल हर में। ठीक, अब आप देख ही सकते हैं हम किसको t माने, tan x को। tan x को t मानने पर अवकलज ज्ञात करने पे क्या मिलेगा, secant square x dx बराबर में dt। तो यानी ये हमारा क्या बन जाएगा, एक बटे वर्गमूल t dt। ठीक, हमने क्या माना, tan x को t माना, तो हमारा secant square x dx किसके बराबर हो गया, dt के बराबर हो गया। ठीक, आइए अब इसका हल देखें। इसका समाकलन करने पर क्या मिलेगा, यहां पर देखेंगे क्या मिला, दो टी का वर्गमूल जमा में सी। टी का मान भर दीजिए, क्या आया टी का मान? दो टेन एक्स का वर्गमूल जमा में सी, और यही हमारा हल है। ठीक, आइए अब कुछ और प्रश्न लें। अगले प्रश्न में आप देखेंगे ये बहुत ही सरल है, इसका मैं आपको हिंट दे सकती हूँ और उसके बाद आप उसके खुद हल कर सकते हैं। देखेंगे, यदि मैं किसको टी मानूं, टेन प्रतिलोम एक्स की घात चार, इसको अगर मैं टी मानूं तो हर चीज हमारे सामने होगी। टेन प्रतिलोम एक्स की घात चार, इसे हमने टी माना, यानी दोनों पक्षों का अवकलज ज्ञात करने पर क्या मिला हमें, एक बटे एक जमा एक्स की घात आठ गुणा में चार एक्स की घात तीन डी एक्स बटे में बराबर में डी टी। तो यानी ये हमारा सरल रूप में लिखें तो क्या मिला, x की घात तीन बटे में एक जमा x की घात आठ डी एक्स बराबर में एक बटे चार डी टी। ठीक, तो यानी हमारा प्रश्न किसमें परिवर्तित हो गया, साइन टी डी टी। सरल है। अब इसका आप समाकलन तो आसानी से निकाल ही सकते हैं। ठीक, ये मैं आप पे छोड़ रही हूँ। अब अगला प्रश्न देखेंगे। इसके अंदर देखेंगे हमने ऐसा प्रश्न पहले भी किया है जिसके अंदर हमने हर को टी माना। ठीक, तो हमारा अंश और dx बराबर में dt मिला, पर क्या यहाँ हर को t मानने पे हमारा प्रश्न हल होगा? नहीं। अब क्या माने हम इसके अंदर, गौर करेंगे। यदि हम अंश और हर को दोनों को ई एक्स से भाग कर दें तो ये हमारा जो समाकल्य है वह सरल रूप में आ जाएगा। कैसे देखेंगे, e की घात दो एक्स बटे में ई एक्स माइनस एक बटे ई एक्स। ठीक, यही हमने किया। अब देखेंगे कैसे सरल हुआ ये। ये हमारा बन गया अब प्रश्न ई एक्स माइनस ई की घात माइनस एक्स अपॉन में हर क्या बना, ई एक्स जमा में ई की क्या है घात माइनस एक्स। गौर करेंगे यह हमारा जमा का साइन है। ठीक, अब हमारा प्रश्न जो है वह सरल हुआ और वह उसी तरह होगा जैसे हमने पहले किया था। गौर करेंगे, यदि अगर हम हर को t मान लें तो जो हमारा अंश है dx किसके बराबर मिलेगा, dt के। ठीक, तो यानी क्या करना है, e X जमा ई माइनस एक्स से हमने माना t, ठीक। तो हमारा जो प्रश्न है वह कैसे हो गया सरल, किसमें परिवर्तित हो गया, एक बटे टी डी टी। और इसका हल आप जानते हैं वह क्या हुआ, लॉग मॉड टी प्लस में सी, और फिर आपको टी का मान डालना है, ठीक। यहाँ तक छोड़ रहे हैं, इसके बाद आपको करना है, ठीक। आइए अब आगे देखते हैं इस सत्र में हमने क्या किया। सारांश में समाकलन अवकलन का व्युत्क्रम प्रक्रम है, ये हमने देखा। इसके बाद हमने समाकलन का ज्यामितीय निरूपण देखा। हमने अनिश्चित समाकलन के कुछ गुणधर्म भी देखे जो कि आपके सामने हैं। साथ ही हमने कुछ प्रमाणिक समाकलन देखे जिसकी सूची हमने बताई भी थी और आपके सामने आप देख भी सकते हैं। साथ ही हमने एक और प्रक्रिया देखी समाकलन निकालने की, वह क्या है, प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन निकालना। इसके ऊपर भी कुछ प्रमाणिक आपके जो समाकलन है उसकी सूची दी हुई है, इनको हम अगले सत्र में पढ़ेंगे, ठीक। तो आशा करते हैं आपको इस सत्र में समझ आया होगा, आनंद आया होगा। धन्यवाद।